हाय गाइस, आज हम लोग बात करेंगे कि Django Project में आप MySQL Database कैसे सेटअप कर सकते हैं। नॉर्मली क्या होता है, जब हम लोग Django Project बनाते हैं तो हमें एक डेटाबेस मिल जाता है SQLite 3, but SQLite 3 ना यूज़ करके अगर मुझे MySQL use करना है तो मैं कैसे यूज़ करूँगा, क्या सेटअप मुझे करना पड़ेगा, वह आज हम लोग देखने वाले हैं। तो आपके सिस्टम में Django का जो रिक्वायरमेंट है, जैसे Python वगैरह, वो इंस्टॉल रहना चाहिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि होगा, और आपको Django भी आता होगा चलाना, मतलब कोडिंग करना। उसके अलावा आपको MySQL install करना पड़ेगा अपने सिस्टम पे। तो MySQL या तो आप इस तरीके से स्टैंड अलोन इंस्टॉल कर लीजिए, या फिर आप XAMPP के थ्रू अपाचे MariaDB के साथ इंस्टॉल कर लीजिए। MariaDB हो या MySQL हो, दोनों ही आपका काम करेगा। सो, मैंने इंस्टॉल कर लिया हुआ है। उसके बाद अगर आपको नहीं पता है कि कैसे इंस्टॉल करते हैं तो आप मेरे चैनल में आइएगा, यहाँ सब देखिएगा। मैंने बताया how to install MySQL in Windows 11 और how to install XAMPP in Windows 11। तो आप दोनों में से जिसको जिसको भी फॉलो करना चाहें आप फॉलो कीजिएगा और इंस्टॉल कर लीजिएगा। दोनों में से कोई एक ही करना है, दोनों नहीं करना है। हालांकि दोनों भी करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बट कॉन्फ्लिक्ट क्यों खड़ा करना जब एक से काम हो जाएगा तो। सो दोनों में से कोई एक कर लीजिए। मैंने XAMPP किया हुआ है बाय the way, तो मैं इसी का यूज़ करूँगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, because हम लोग बहुत पीछे रह गए हैं बाकी सभी से। इतनी मेहनत करने के बाद भी आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते, बहुत ही बुरा लगता है भाई, दिल से बुरा लगता है। लेकिन चैनल सब्सक्राइब कीजिए जल्दी से सब लोग। अभी हम लोग वापस आते हैं अपने टॉपिक पे और इसको करता हूँ मैं क्लोज, और हमें आना है वी एस कोड ओपन करना है। तो हम लोग यहाँ से आते हैं, वी एस कोड में ओपन करता हूँ, because V S code में एडिटर यूज़ करा, आप जो जो मर्जी वह यूज़ करिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं प्रोफाइल एक मैंने क्रिएट करके रखा है Django के लिए, इसको ऐड कर लेता हूँ ताकि Django हमारा Django Django दिखे। अभी इसको थोड़ा सा नीचे करते हैं और हमें सबसे पहले क्या करना है, एक Django का प्रोजेक्ट क्रिएट करना है। उसके लिए टर्मिनल ओपन करते हैं और हमें Django Project क्रिएट करने के लिए Django इंस्टॉल करना पड़ेगा। Django इंस्टॉल करने के लिए मैं एक Virtual env बनाऊंगा और उसी के अंदर मैं सारे पैकेजेस इंस्टॉल करूंगा, इवन Django भी मैं उसी के अंदर इंस्टॉल करूंगा। तो मुझे एक Virtual env बनाना है, उसके लिए आपके सिस्टम में इंस्टॉल रहना चाहिए। PIP freeze करके आप देखिएगा, PIP freeze करके इंटर की प्रेस करेंगे कमांड प्रॉम्प्ट में, तो आपको यहाँ पर देखना चाहिए ये Virtual env पैकेज। अगर ये आपके सिस्टम में इंस्टॉल है तो फिर आप Virtual env क्रिएट कर सकते हैं। अगर नहीं है अगर इंस्टॉल तो आपको इसको तो आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। कैसे इंस्टॉल करेंगे, pypi.org में जाना है, यहाँ पर सर्च करना है Virtual env लिख के, ये वाली पहली वाली ये जो है इसको आप ओपन करेंगे। यहाँ पर PIP install virtual env इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद सिंपली आप यहाँ पर आकर इसको पेस्ट करेंगे और इंटर की प्रेस करेंगे, आपका इंस्टॉल हो जाएगा। मेरे केस में पहले से इंस्टॉल है तो मुझे नहीं करना है, मैं इसको करता हूँ क्लोज, मतलब हटा देता हूँ। और हम लोग Virtual env क्रिएट करेंगे। Virtual env मैं क्रिएट करता हूँ, एक सेपरेट फोल्डर मैंने बनाया हुआ है सी ड्राइव के अंदर में, C D E N V S करके इसी के अंदर में। अभी इसमें कुछ नहीं है, मैं आपको सी ड्राइव में लेकर चलूँ। देखिए सी ड्राइव में ई एन वी एस फोल्डर, इसके अंदर कोई भी Virtual env मैं बना बनाया नहीं, मेरा पहला Virtual env है। तो यहाँ पर मैं क्रिएट करता हूँ सारे Virtual env मैं एक ही जगह पर रखता हूँ। यहाँ पर आपको लिखना है Virtual env और ई एन वी का नाम, तो मैं रखता हूँ डी जे MySQL और इंटर की प्रेस करते हैं और ये हमें Virtual env क्रिएट करके दे देगा होपफुली, अगर सब कुछ ठीक है। देखिए क्रिएट हो गया, आप यहाँ पर जाकर इसको चेक कर सकते हैं सी ड्राइव में। ये देखिए आपको डी जे MySQL करके एक फोल्डर मिल जाता है। ये हमारा Virtual env। इसको एक्टिवेट करने के लिए आपको इसके अंदर ये जो स्क्रिप्ट है, स्क्रिप्ट के अंदर जो एक्टिवेट फाइल है इसको रन करना पड़ता है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आप इसको पहले सी एस करते हैं। आपको यहाँ पर लिखना है जब भी आपका Virtual env का नाम जैसे डी जे MySQL, तो ये लिखिए। फिर आपको लिखना है स्लैश देन स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट्स का एस कैपिटल में, फिर यहाँ पर स्लैश देन एक्टिवेट, और ये आपका एक्टिवेट हो जाएगा। देखिए पैरेंथेसिस में दिख रहा है डीजे MySQL, जो भी हमारे ENV का नाम था वह हमें दिख रहा है, तो ये हमारा एक्टिवेट हो जाएगा। अब हमें इसके अंदर में सारे पैकेजेस इंस्टॉल करनी है। तो अभी अगर आप देखेंगे PIP freeze करके तो कोई भी पैकेज इसके अंदर आपको दिखेगा नहीं। हमें Django का प्रोजेक्ट बनाना है तो Django में इंस्टॉल करना है। Django इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, PIP install और Django, ये लिख इंटर के प्रेस कीजिए, Django का जो लेटेस्ट वर्जन होगा वो आपका इंस्टॉल हो जाएगा क्विकली। देखिए इंस्टॉल हो गया। अभी हम लोग इसमें देखेंगे PIP freeze करके तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा Django। देखिए Django मिल गया और ये सपोर्टिव पैकेजेस हैं Django के लिए। तो ये हमें, ये एक हमारा मेन पैकेज था जो Django Project क्रिएट करने में हमें हेल्प करेगा। इसके अलावा MySQL से अगर आपको कनेक्शन बनाना है तो एक पैकेज आपको लगेगा जिसका नाम है ये MySQL client। तो आप सर्च कीजिएगा MySQL client लिख के और फिर आप इसमें आएंगे। देखिए MySQL client लिख के वो सर्च करना है, यहाँ MySQL यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको इस तरीके से मिलेगा। इसको कॉपी करना है और अपने Virtual env के अंदर रहना है और सिंपली यहाँ पर पेस्ट करना है, इंटर की प्रेस करना है और ये भी हमारा इंस्टॉल हो जाएगा। अगर आप इसको देखेंगे PIP freeze करके तो आपको दिख जाएगा यहाँ पर कि Django भी हमारा इंस्टॉल है और MySQL client भी हमारा इंस्टॉल है। बस ये दो पैकेज ही लगने वाला और कुछ नहीं लगने वाला। अब हमें Django का प्रोजेक्ट क्रिएट करना है, तो वो मैं क्रिएट करूँगा कहाँ पर, वो मैं क्रिएट करूँगा सी सी ड्राइव के अंदर। तो मैं सी ड्राइव के अंदर में आ गया, देखकर लोग देख सकते हैं Virtual env के अंदर ही रहना है। ये लिखना है Django dash admin start project और प्रोजेक्ट का नाम रखेंगे, मान लीजिए हमने रखा Django MySQL। इंटर की प्रेस कीजिए और हमारा ये क्रिएट हो गया होगा। आप C D Django MySQL इस फोल्डर के अंदर जा सकते हैं। देखिए मैं इस फोल्डर के अंदर हूँ, DIR करेंगे आपको यहाँ पर मैनेज वगैरह सब कुछ दिख जाएगा। तो ये हमारा फोल्डर है, ये इनर प्रोजेक्ट फोल्डर आ गया और ये manage dot P Y file. C drive में चल के देखते हैं तो ये सी ड्राइव हमारा यहाँ पर है। देखिए हमारा फोल्डर प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट फोल्डर, ये मेन प्रोजेक्ट फोल्डर है, इसके अंदर में एक इनर प्रोजेक्ट फोल्डर सेम नाम से रहता है, यहाँ सेटिंग्स वगैरह है और ये हमारा मैनेजर पी I file है। तो इसके अंदर इसको ओपन करते हैं हम लोग अपने वी एस कोड में। ठीक है, यहाँ से ओपन कर सकते हैं आप। तो मैं इसको ओपन करता हूँ, यहाँ से ओपन कर लेते हैं। हमें इसको डीएक्टिवेट डीएक्टिवेट करना पड़ेगा पहले, तो डीएक्टिवेट मैंने कर लिया अपने ई एन वी को और इसको हटाते हैं, ओपन फोल्डर में क्लिक करते हैं। देन आपको सी ड्राइव पे आना, यहाँ से अपना प्रोजेक्ट फोल्डर सेलेक्ट करना है और सिलेक्ट फोल्डर में क्लिक करना है। देखिए हमारा इनर प्रोजेक्ट फोल्डर दिख रहा है और मैनेजर पीआई दिख रहा है। टर्मिनल ओपन करते हैं, ये हमें इसमें ओपन करेगा और हमारा ये एक्टिवेट हो जाएगा Virtual env ऑटोमेटिकली। अगर नहीं एक्टिवेट होता है तो आपको ये रन करना पड़ेगा, सी ड्राइव पूरा का पूरा ये पूरा देख रहे हैं, ये पूरा आपको रन करना पड़ेगा। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ करके डीएक्टिवेट हम लोग कर देते हैं पहले इसको, डीएक्टिवेट डीएक्टिवेट मैंने कर दिया। अभी हम लोग इसमें लिखेंगे सी ड्राइव के अंदर जो ई एन वी एस है वह, उसके अंदर में D J my S Q L जो हमारा Virtual env का नाम है वह, और इसके अंदर में स्क्रिप्ट्स है वह, उसके बाद एक्टिवेट स्क्रीन है, इंटर की प्रेस करना और ये हमारा एक्टिवेट हो जाएगा और हम लोग अपने प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर में है। तो इस तरीके से आप एक्टिवेट कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो मैंने आपको करके दिखा दिया। अभी हम लोग इसमें सिंपली डेटाबेस सेटअप करेंगे, फिर आपको एक एप्लीकेशन क्रिएट करके और एक मॉडल क्रिएट करके भी दिखाऊंगा। पहले हम लोग डेटाबेस सेटअप कर लेते हैं, उसके लिए हम लोग आएंगे सेटिंग डॉट पी फाइल पे यहाँ पर, और यहाँ से आपको सीधे जाना है डेटाबेस वाले सेक्शन पे जो कि है यहाँ पर। इसमें बाय डिफॉल्ट SQLite 3 का सेटअप हमें होकर मिलता है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, बट हमें ये नहीं करना। तो हम लोग इस लिंक को ओपन करेंगे, इसको कॉपी किया, वेब ब्राउजर में आना है, इसका कोई काम नहीं, इसको क्लोज कर देते हैं और यहाँ पर पेस्ट एंड गो करते हैं, ये हमें ओपन हो जाएगा। देखिए ओपन होकर दिख रहा है। अभी थोड़ा सा जूम कर देता हूँ मैं। देखिए ये सेटअप है हमारा डेटाबेस डिफॉल्ट SQLite 3 का, बट हमें ये नहीं चाहिए। हमें ये क्या कहता है कि अगर आप कोई और यूज़ करना चाहते हैं, जैसे कि when connecting to the Database backend such as MariaDB, MySQL, Oracle और PostgreSQL. Additional connection parameter will be required. See engine setting below on how to specify the other database type. This, this is example of PostgreSQL. एक PostgreSQL का हमें SQL का हमें एक यहाँ पर मिल जाता है एग्जाम्पल के तौर पर, बट आपको यहाँ पर ये इंजन ध्यान में रखना होता है कि ये अलग-अलग डेटाबेस का अलग-अलग इंजन होता है, जो यहाँ पर बताया गया होगा। नीचे आप देखिए बताया गया यहाँ पर देखिए database backend to use the built in database backends are PostgreSQL के लिए ये लिखेंगे, MySQL के लिए ये लिखेंगे, SQLite 3 के लिए ये और Oracle के लिए ये लिखेंगे, और MariaDB के लिए भी हम लोग MySQL ही यहाँ पर यूज़ कर लेंगे, ठीक है। इसी से हमारा काम हो जाएगा। सो इसी को कॉपी करते हैं, इस वाले को पूरे को यहाँ से यहाँ तक का सबको कॉपी किया और आते हैं कोड में यहाँ पर, और ये डिफॉल्ट ये नहीं रखना, ये हटाना है और यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। सो इंजन में हमें पोस्टग्रे नहीं यूज़ करना है, हमें यूज़ करना है क्या MySQL, जिसका हमें इंजन यहाँ पर देखने को मिलता है। देखिए ये वाला, ये तो ये पूरा का पूरा आपको कॉपी करना है, कॉपी है MySQL के लिए, और यहाँ पर बस ये इंजन हमें चेंज कर देना है। इंजन चेंज कर दिया। साथ में यहाँ पर आपको डेटाबेस का नाम मेंशन करना पड़ेगा। अभी हम लोग क्रिएट करेंगे डेटाबेस MySQL में जाके, उसके बाद आपको डेटाबेस का यूजर यहाँ पर लिखना पड़ेगा, उसका एक पासवर्ड लिखना पड़ेगा। होस्ट आपका सेम रहेगा यही। पोर्ट MySQL का क्या होता है 3306 डिफॉल्ट पोर्ट होता ही है, अगर आपने चेंज नहीं किया होगा तो आपका भी यही सेम पोर्ट होगा। अभी हमें क्या करना है, हमें एक डेटाबेस क्रिएट करना पड़ेगा, यूजर क्रिएट करना पड़ेगा और इसका पासवर्ड क्रिएट करके इसमें मेंशन करना पड़ेगा। उसके बाद ही हम लोग माइग्रेशन और Migrate कर पाएंगे। तो चलिए ये काम करते हैं, तभी हमारा काम करेगा वरना नहीं करेगा। हमें क्या क्या क्रिएट करना है, एक डेटाबेस, यूजर और पासवर्ड चाहिए, बस तीन चीज़ें चाहिए। तो अब काम है MySQL पे। MySQL पे काम करने के लिए मैं यहाँ पर XAMPP का यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपने आप भी XAMPP से आपने इंस्टॉल किया होगा MySQL को तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं, वरना अगर आपने स्टैंड अलोन MySQL से इंस्टॉल किया है तो आप CMD से एक्सेस कर लीजिएगा, वह हो जाएगा। अभी आपको दिखाऊंगा वह भी मैं आपको। तो ये सिर्फ मैं यहाँ से बस स्टार्ट कर रहा हूँ अपना Server और कुछ नहीं, बाकी काम CMD से ही करेंगे। सो CMD open करते हैं, CMD, और ये रहा CMD मेरा। अभी यहाँ पर हम लोगों को MySQL के अंदर जाना था, यहाँ पर लिखेंगे MySQL dash u और रूट हमारा यूज़र है, पासवर्ड नहीं है, पासवर्ड रहता तो डैश पी करके फिर पासवर्ड प्रॉम्प्ट करता, बट इसमें मेरा पासवर्ड नहीं दिया हुआ, ब्लैंक है वो, तो मैं सिंपली इतना लिखूंगा, ये मुझे MariaDB पर डाल देगा, ठीक है। अभी इस पे हम लोग कर सकते हैं शो डेटाबेसेस और इसमें सारा डेटाबेस दिख जाएगा। अभी देखिए हमारे पास कोई ऐसा डेटाबेस नहीं है, यूजर सारा का सारा इस डेटाबेस के अंदर रहता है। अब इसको चेक कर सकते हैं, यूज MySQL के अंदर चलते हैं और इसमें लिखेंगे शो टेबल्स, तो ये सारा टेबल दिखा देगा। MySQL के अंदर कौन कौन सा टेबल है, यूजर नाम का एक टेबल दिख रहा है, इसी अंदर में सारे यूजर होते हैं। आप इसमें चेक कर सकते हैं select user column from user table और ये आपको सारे यूजर दिखा देगा। अभी अभी के लिए रूट रूट यूजर है, कोई अपना यूजर हमें क्रिएट करना पड़ेगा। तो ये यूजर हम लोग क्रिएट करते हैं नया, जिसके लिए हम लोग यहाँ पर लिखेंगे क्रिएट यूजर और यहाँ पर यूजर नेम आपको लिखना है। मैंने नाम रखा है अपना राजेश। उसके बाद आपको यहाँ पर ऐड सिंबल देना है, लोकल होस्ट लिखना है, आइडेंटिफाइड लिखना है, बाई लिखना है और हेलो 1 2 3 4 5 6 ये लिखना है, पासवर्ड है हमारा ये। तो यहाँ से हमें मिल जाएगा यूज़र नेम राजेश और पासवर्ड हेलो 1 2 3 4 5 6। याद रखिएगा ये आपको वहाँ पर मेंशन करना पड़ेगा। ये लिखा और इंटर की प्रेस करते हैं, देखिए हमारा ये यूज़र क्रिएट हो जाएगा। आप चाहे तो इसको Verify कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिलेक्ट यूज़र फ्रॉम यूज़र ये वाला रन करना है और यहाँ पर आपको अपने इस नाम से एक यूज़र ही दिख जाएगा क्रिएट हुआ।
हमारे पास यूज़र है, उसका पासवर्ड है, हमें डेटाबेस चाहिए। तो डेटाबेस क्रिएट करने के लिए आपको लिखना है Create Database और डेटाबेस का नाम रखेंगे, मान लीजिए न्यू डीबी हमने रखा और यहाँ पर इंटर की प्रेस करते हैं, डेटाबेस हमारा क्रिएट हो गया। आप चाहें तो शो डेटाबेसेस करके इसको Verify कर सकते हैं। देखिए आपको यहाँ पर दिया गया न्यू डीबी। अब मैं चाहता हूँ कि ये जो हमारा नया डेटाबेस क्रिएट हुआ है इसका एक्सेस सिर्फ इस यूज़र को दूँ, ये यूज़र इस डेटाबेस पे काम कर सकता है, ऐसा मैं करना चाहता हूँ। तो इसको Grant Permission ग्रांट करना पड़ेगा। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको लिखना पड़ेगा ग्रांट ऑल प्रिविलेजेस ऑन, जो नया डेटाबेस का नाम है वह न्यू डीबी, जो भी आपका डेटाबेस का नाम रहेगा वह लिखिएगा, डॉट एस्ट्रिस्क देना है, फिर टू जो यूज़र नेम होगा वह लिखना है, फिर एट सिंबल देकर लोकल होस्ट लिखना है, बस इतना लिखिए और इंटर की प्रेस कीजिए। अब ये यूज़र सिर्फ इस डेटाबेस को एक्सेस कर पाएगा, ये हमने कह दिया, बस इतना करना है। और हमारे पास डेटाबेस का नाम है न्यू डीबी, यूज़र है हमारे पास राजेश और पासवर्ड इसका हेलो 123456। बस आपको क्या करना है, कोड में आना है और यहाँ पर चीज़ चेंज करनी है। नेम में डेटाबेस का नाम लिखेंगे जो कि है न्यू डीबी, यूज़र हमने लिखा राजेश, ये लिख दिया, और पासवर्ड हमारा है हेलो, हेलो का एच कैपिटल है, हेलो 123456। बस इतना कीजिए, इसको सेव कीजिए। उसके बाद आप डेटाबेस जो कि इसमें काफ़ी सारे मॉडल ऑलरेडी बने होते हैं, जैसे ऑथ के लिए सारी चीज़ें, तो आप उसको Migrate करके देख चेक कर सकते हैं। अब आपका ये काम करेगा। तो हम लोग टर्मिनल के अंदर है, हम लोग यहाँ सिंपली क्या करेंगे, Python manage dot P Y make migration, make migration कीजिए, इंटर की प्रेस कीजिए, नो चेंज डिटेक्टेड कहेगा और इसको Migrate करना है। तो यहाँ पर Migrate इंटर की प्रेस करेंगे, सारे टेबल्स हमारे लिए क्रिएट कर देगा। सारे टेबल्स ये कहाँ क्रिएट हुआ, हमारा MySQL में, हमारे इस डेटाबेस के अंदर में। आप इसको Verify करना चाहते हैं तो आप आइए कमांड प्रॉम्प्ट में यहाँ पर और यूज़ कीजिए पहले न्यू डीबी को, यानी कि ये वाला डेटाबेस। तो हमने ये यूज़ किया। इसके बाद आपको यहाँ लिखना शो टेबल्स, देखिए आपको सारे टेबल्स दिख जाएंगे जो Django के हमारे। ओके, सो न्यू डेटाबेस था ये, इसमें कोई टेबल नहीं था, लेकिन अब हम लोगों का, हम लोगों के पास ये सारा टेबल है। तो इस तरीके से आप MySQL सेटअप कर सकते हैं और आप यूज़ कर सकते हैं। इससे ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं है। आप चाहें तो एक नया यूज़र भी क्रिएट कर सकते हैं, Create Super User का यूज़ करके, वो भी आपका काम करेगा सही तरीके से। और आप चाहें तो अगर आप phpmyadmin से एक्सेस करना चाहें तो उससे भी कर सकते हैं। देखिए मेरा अपाचे और MySQL दोनों ही रन कर रहा है। तो अगर मैं वेब ब्राउजर पर जाऊँ यहाँ पर और यहाँ पर मैं अगर लिखूँ लोकल होस्ट और phpmyadmin, तो यहाँ पर मुझे दिख जाएगा न्यू डीबी ये वाला। और यहाँ पर आपको सारे ऑथ यूज़र अगर आपने कोई क्रिएट किया होगा तो वो आपको देखने को मिल जाएगा। अभी कोई क्रिएट नहीं किया तो वह नहीं दिख रहा है, बाकी सारे टेबल दिख जाते हैं। मैं आपको यहाँ पर एक क्रिएट करके दिखाता हूँ सुपर यूजर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको लिखना है Python manage dot P Y create super user, ये लिखा जाता है create super user. Enter key press करेंगे, यूजर नेम पूछ रहा है तो हम लोग लिखते हैं राजेश, इंटर की किया और इसमें हम लोग ईमेल देंगे, तो मैं देता हूँ ईमेल Geeky Shows at Gmail dot com और पासवर्ड देते हैं हम लोग, कोई भी पासवर्ड दे दीजिए। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ one two three four five six, enter key press किया, one two three four five six, enter key press किया। ये कहता है कि पासवर्ड वीक है, कोई बात नहीं, वाई लिख इंटर प्रेस, और ये सुपर यूजर हमारा क्रिएट हो चुका है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आएंगे आप, इसको रीलोड करेंगे, इसको रीलोड करते हैं और वापस से देखेंगे, देखिए हमें एक दिख रहा है, ये पासवर्ड है आईडी 1 और यहाँ पर कोई यूजर नेम देखिएगा राजेश, होपफुली आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। इसे जूम कर दूँ क्या, देखिए राजेश आपको दिखाई दे रहा होगा। आप इसमें लॉगिन भी कर सकते हैं क्योंकि हमारा ये रन होगा। अगर मैं इसमें कोड में आऊँ और इसको मैं रन करूँ Python manage dot P Y रन Server, इसको रन करूं और यहाँ पर आप देखेंगे इसको, ये मेरा फायरफॉक्स पे चल रहा है। यहाँ पर स्लैश एडमिन और एडमिन पे आप लॉगिन करेंगे, राजेश मेरा यूज़र नेम था और पासवर्ड था one two three four five six और लॉगिन में क्लिक करते हैं, don't save, और देखिए आप यहाँ पर हैं, यूज़र पे जाइएगा तो यूज़र आपको अपना दिख जाएगा बस। ठीक है, बढ़िया। अब इसको कर देते हैं हम लोग, इसमें डार्क वाला भी आ चुका है, बहुत बढ़िया। तो ये हो गया हमारा यूज़र क्रिएट हो गया। अभी हम लोग इसमें मैं आपको एक यहाँ हमारा काम खत्म हो जाता है। ठीक है, आप चाहें तो यहीं तक देख के अपना सेटअप वगैरह कर सकते हैं, आपको समझ में आ गया होगा। पर मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा एक और स्टेप आगे देखिए, एक ऐप बनाते हैं, इसमें एक मॉडल बनाते हैं और देखते हैं कि उसका उस मॉडल का टेबल हमारा कहाँ पर जनरेट होता है। इसको क्लोज कीजिए, कोई काम नहीं, एक ऐप बनाना है नया। सो ऐप बनाने के लिए लिखना है Python manage dot P Y start app और ऐप का नाम रखेंगे। मान लीजिए हमने ऐप का नाम रखा ब्लॉग, वैसे तो प्रोजेक्ट का नाम ब्लॉग रखा जा, रखा जाता है, लेकिन मैंने ऐप का नाम रख दिया ब्लॉग। इंटर की प्रेस करेंगे, एक ऐप हमारा यहाँ पर क्रिएट हो गया। इसको हमें मेंशन करना पड़ेगा, सेटिंग्स फाइल पे जाके यहाँ पर आना है और आपको आना है यहाँ इंस्टॉल्ड ऐप्स में और यहाँ पर लिखिए ब्लॉग। ये क्या अभी हमें एक मॉडल बनाना है, इस ब्लॉग ऐप पे एक मॉडल बनाते हैं, मॉडल फाइल पे आते हैं और यहाँ पर एक सिंपल सा हम लोग बनाएंगे मॉडल, ज़्यादा कुछ नहीं। तो मैंने एक पोस्ट नाम से एक मॉडल बना लिया जिसमें टाइटल है, स्लग है और क्रिएटेड ऑन लिखा, जिसमें डेट वगैरह हमारा आएगा ऑटो। अभी इस मॉडल का हमें माइग्रेशन फाइल पहले जनरेट करना पड़ेगा, Make Migrations करके फिर Migrate करके इसका टेबल बना लेंगे। तो अभी अगर आप देखेंगे सीएमडी के थ्रू या फिर कहीं से भी देखें तो आपको ये टेबल यहाँ पर नहीं दिखता है। मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ, हम लोग इसी डेटाबेस के अंदर है, न्यू डीबी के अंदर में ही शो टेबल्स करते हैं। वो देखिए आपको कहीं भी ब्लॉग अंडरस्कोर पोस्ट नहीं दिखेगा, बट अब दिखेगा जब हम लोग Migrate करेंगे तब। आप इसको यहाँ से भी चेक कर सकते हैं बाय the way, इसके अंदर से भी यहाँ पे आपको नहीं दिखेगा। ठीक है, सो कहीं से भी चेक कर लीजिए, एक जगह से बस वेरी Verify करना है। अब हमें क्या करना है, इसका माइग्रेशन फाइल पहले जनरेट करना है, फिर Migrate करना है। तो यहाँ ये मैं लिखिए Python manage dot P Y make migration, enter की प्रेस करते हैं। देखिए माइग्रेशन फाइल हमारा जनरेट हो चुका है। अब हमें इसका Migrate, इसको Migrate करके टेबल बनाना है। यहाँ पर लिखिए Migrate, इंटर की प्रेस करते हैं तो देखिए हमारा टेबल भी बन गया। अब ये टेबल मुझे MySQL पे दिख जाएगा हमारे न्यू डीबी डेटाबेस पे, जो आप यहाँ पर आके देख सकते हैं। देखिए अभी यहाँ पर नहीं दिख रहा था, अब वापस से रन करेंगे उसको तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा ब्लॉग, जो ऐप का नाम होता है वह, फिर अंडरस्कोर और जो मॉडल का नाम होता है वह, तो ब्लॉग पोस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। फिर अभी हम डेटा इंसर्ट करेंगे तो इसके अंदर में आप वह डेटा भी देख पाएंगे, बट अभी उतना जाना नहीं है, इतना ही काफ़ी है। इसको कर देते हैं एग्जिट और इसको भी कर देते हैं एग्जिट। आपको अगर phpmyadmin से देखना चाहेंगे तो यहाँ से भी देख सकते हैं, आपको बहुत दिख जाएगा। इसको एक बार रीलोड कर लीजिएगा। देखिए ब्लॉग पोस्ट, इसमें आईडी, टाइटल, स्लग और क्रिएटेड ऑन, ये सारे फील्ड भी आपको देखने को मिल जाए। तो ये सिंपल सा तरीका है, अगर आप करना चाहते हैं अपने Django Project में MySQL Database को सेटअप, तो बस सेटिंग्स में जाना है और ये सारे क्रेडेंशियल आपको लिखने हैं। जाहिर सी बात है मैनुअली आपको अपना डेटाबेस क्रिएट करना पड़ेगा, यूजर क्रिएट करना पड़ेगा और उसका पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा, यहाँ पर लिखना भी पड़ेगा। और पोर्ट ध्यान में रखिएगा, अगर डिफॉल्ट पोर्ट है तो ही आपको थ्री थ्री जीरो सिक्स काम करेगा, वरना अगर आपने चेंज किया होगा तो आपको अपना पोर्ट यहाँ लिखना पड़ेगा, MySQL का जो भी पोर्ट होता है वह। बट मैं उम्मीद करता हूँ कि ज़्यादातर लोगों ने नहीं किया होगा चेंज, तो डिफॉल्ट यही आपका काम कर जाएगा। ये पूरा Django का प्रोजेक्ट है और ये सेटअप करने का तरीका है और इसमें कुछ खास है नहीं। तो देखिए आप लोग आप लोग इसे हो पाता है या नहीं, अगर नहीं होता तो आप नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा कि क्या इशू हो रहा है, मैं कोशिश करूँगा उसको सॉल्व करने की। और दोस्तों मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।